BIGGEST PROBLEM OF AKTU counselling 2024। यदि आप इस वीडियो को नहीं देखते हैं, पहले ही मैं आपको चेतावनी देता हूं, यदि आप इस वीडियो को नहीं देखते हैं, कहीं ना कहीं आप इस पूरे काउंसलिंग प्रोसेस में बहुत ज़्यादा घबराने वाले हैं, क्योंकि ऐसी ऐसी घटनाएं आपके साथ होंगी इस काउंसलिंग प्रोसेस में कि आप बिल्कुल चौंक जाएंगे। आपको लगेगा क्या मैं अब aktu counselling से बाहर निकल जाऊं, कुछ और कर लूं क्या? तो उसी का सोल्यूशन देने मैं आपको इस वीडियो में आया हूं, क्योंकि चॉइस फिलिंग और aktu counselling schedule को लेकर बहुत ज़्यादा परेशानी आपके सामने आने वाली है। वो परेशानी क्या है जिसका अनुमान है और वो होकर रहेगी, क्योंकि हर वर्ष ऐसा होता है और इस वर्ष भी चीज़ें व्यवस्थित नहीं हुई हैं। पिछली बार तो मान लीजिए कि कुलपति वगैरह बदल गए थे, वाइस चांसलर महोदय हमारे चले गए थे पुराने वाले, तो नए वाले के आने के बाद चीज़ें गड़बड़ाई। फिर हमें लगा कि अब चीज़ें बेहतर होंगी, अब विश्वविद्यालय प्रशासन इस चीज़ पर बहुत ज़्यादा ध्यान देगा, लेकिन अब फिर चीज़ों में गड़बड़ी होने की आशंका है। गड़बड़ी का सेंस ये है कि आपकी aktu counselling के लिए अभी तक आपके पास एक प्रॉपर शेड्यूल नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी तक इसके लिए विश्वविद्यालय ने किसी भी तरह से मुझे लगता है कि चर्चा किया ही नहीं है कि आखिर काउंसलिंग को कितने रेगुलर राउंड्स में करवाना है, कितने स्पेशल राउंड्स में करवाना है। अभी सिर्फ रजिस्ट्रेशन हो रहा है। काउंसलिंग का शेड्यूल वो कब देंगे, काउंसलिंग का शेड्यूल कहाँ है, इसकी कोई जानकारी ना हमें है, ना आपको है और ना शायद किसी को है। खैर, उससे पहले एक बार मैं और आपको एक चेतावनी और छोटी सी देता हूं। चेतावनी क्या है, अनुरोध भी है आपसे, आपके फायदे की बात है। इस टाइम पर आप यदि इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार आप वीडियो को देख रहे हैं इस चैनल की, तो आप तुरंत सब्सक्राइब करके जुड़ें, क्योंकि इस टाइम पर आप हैं aktu के काउंसलिंग के नंबर वन काउंसलिंग चैनल पर। तुरंत आप सब्सक्राइब करके जुड़ें। रखते हैं अपनी बातों को आगे, क्या है आखिर प्रॉब्लम, वो प्रॉब्लम आपको क्या आने वाली है। स्टूडेंट्स, आप सभी के लिए रजिस्ट्रेशन इस टाइम पर aktu की बीटेक काउंसलिंग के लिए चल रहा है, सीयूईटी पीजी के लिए चल रहा है, यूजी के लिए अभी नहीं चल रहा है। वो होगा जब स्कोर कार्ड आ जाएगा सीयूईटी यूजी का, उसके बाद। ये आपको क्लियर है, लगातार हर वीडियो में मैं इस चीज़ बताता हूं, इसलिए मैं आपको रिवाइज कर देता हूं। अभी कमेंट में पड़ा रहेगा सर सीयूईटी बी फार्मा काउंसलिंग कब से होगी, तो आफ्टर रिजल्ट होगी। आप ये मान के चलिए इस मंथ के लास्ट तक कहीं जाके आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। इसलिए आप बार बार सवाल करके कहीं ना कहीं खुद भी परेशान ना हो और मुझे परेशान करने वाली कोई बात नहीं है। आपके कमेंट्स आते हैं तो अच्छे लगते हैं हमको। बाकी आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मेरे से पर्सनल सवाल कर सकते हैं, अपनी काउंसलिंग हमारी एक्सपर्ट से, हमारी एक्सपर्ट टीम से करवा सकते हैं, इसके लिए आप स्वतंत्र हैं। अब बात आती है आगे की, वह बात यह है कि आखिर क्या प्रॉब्लम आपको आने वाली है, जो मैं आपको बताना चाहता हूं। स्टूडेंट्स, अभी तक आपके पास एक प्रॉपर काउंसलिंग शेड्यूल नहीं है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, कोई भी काउंसलिंग प्रोसेस हो, कोई भी एडमिशन का प्रोसेस हो, वह कभी एक स्टेप में कंप्लीट नहीं किया जा सकता है। मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, रजिस्ट्रेशन होने के बाद बताया गया है कि चॉइस फिलिंग 17 से इक्कीस तारीख तक, जो अभी तक की डेट है वो डेट एक्सटेंड होगी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन ही की डेट आपकी एक्सटेंड हो चुकी है। जो 10 तारीख थी वो अब आपकी 17 जुलाई तक आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जब ये डेट आपकी एक्सटेंड हुई तो निश्चित तौर पर आपकी डेट एक्सटेंड होगी चॉइस फिलिंग की भी। बट हम ये मान के चलते हैं कि चॉइस फिलिंग 17 से 21 के बीच में होगी, क्योंकि अभी तक आपके पास कोई जानकारी नहीं है। जानकारी आएगी तो सबसे पहले वीडियो, सबसे पहले न्यूज डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल पर न्यूज़ सबसे पहले आएगी और चैनल पर सबसे पहले वीडियो आती है, हर खबर की, हर खबर विस्तार से मैं आपको बताता हूं। अब यहां समझने वाली बात यह है, यदि 17 से 21 तारीख के बीच में हमारी चॉइस फिलिंग होती है बीटेक काउंसलिंग और सीबीटी पीजी की, तो स्टूडेंट्स अब ये आता है हमारे मन में सवाल कि पहले राउंड में कभी भी एक राउंड में सीटें फुल नहीं होती हैं, तो सेकंड राउंड कब से होगा? क्या एक ही बार चॉइस फिलिंग होगी? अभी तक काउंसलिंग शेड्यूल ना देना कहीं ना कहीं एक तरीके से विश्वविद्यालय प्रशासन की तरफ से विफलता है। क्यों? क्योंकि काउंसलिंग शेड्यूल भैया पहले दीजिए, चॉइस फिलिंग हम बाद में करेंगे। हम भी तो जाने कितने राउंड में काउंसलिंग हो रही है, और काउंसलिंग का राउंड इसलिए जानना जरूरी हो जाता है, एफडब्ल्यू सीट का डिस्ट्रीब्यूशन, कॉलेज टू कॉलेज हम किस तरीके से फ्रीज प्लॉट करेंगे, किस तरह से हम अपनी चॉइसेस को फिल करें कि हमें अगले राउंड में अपनी चॉइसेस को अल्टर करने का, बदलने का मौका मिले। यह भी चीज तो होनी चाहिए ना कि विश्वविद्यालय के लिए हम अपनी चॉइसेस को बदल सकें। जब हमारे पास, जैसे मान लीजिए मैं अब की बार फर्स्ट राउंड में जो मेरा 17 से 21 में यदि होता है, जो कि होगा नहीं, इसकी पूरी संभावना है कि नहीं होगा, अभी क्लियर नहीं है इसके बारे में आप, लेकिन 17 से 21 ही मानकर चलिएगा। मान लीजिए वो होता है, उस दौरान होता है तो मैं 10 कॉलेज मान लीजिए भरता हूं, जो टॉप के 10 कॉलेज हैं मैं उनको भरता हूं। अब उनमें से मुझे अगले राउंड में कोई भी कॉलेज नहीं मिलता है, मुझे है कि मुझे अब 10 के अलावा भी जाना चाहिए, 15 से 20 चॉइस भरना चाहिए। तो इसके लिए मेरे पास चॉइस होनी चाहिए, मेरे पास मौका होना चाहिए कि मैं और चॉइसेस को ऐड कर सकूं। यह हर बार होता है, बस इस बार अभी तक शेड्यूल नहीं जारी किया गया है और अब की बार भी होगा, क्योंकि एक बार में चॉइसेस को फिल करना, एक बार में सभी कॉलेजेस की 800 से ज्यादा कॉलेजेस की सीटों को भरना पॉसिबल ही नहीं है, किसी भी कीमत पर पॉसिबल नहीं है। इसके लिए अभी शेड्यूल नहीं आया है, तो स्टूडेंट्स ये आप मानकर चलेंगे चॉइस फिलिंग यदि नहीं होती है निर्धारित तिथि 17 से 21 जुलाई के बीच में, तो आप घबराएंगे नहीं, आप परेशान नहीं होंगे। चॉइस फिलिंग हमारी एक काउंसलिंग के अकॉर्डिंग, एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग होगी, काउंसलिंग का एक शेड्यूल होगा उसी के अकॉर्डिंग होगी, इस चीज का आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट आता है, दूसरा पॉइंट ये आता है आखिरी चॉइस फिलिंग में और आपको क्या प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर बहुत से ऐसे कॉलेज हैं जो अभी तक एकेटीयू से एफिलिएशन के लिए नहीं भेजे हैं, अपने कॉलेज की सीटों के बारे में विवरण नहीं दिए हैं। यह भी एक बहुत बड़ी समस्या है, विश्वविद्यालय प्रशासन को इसके लिए भी ध्यान देना चाहिए। ये जो कॉलेज जो सेकेंड राउंड और थर्ड राउंड में आके शो होते हैं ना, ये बहुत बड़ा नुकसान करते हैं। फर्स्ट राउंड में मान लीजिए कि मैं प्रतापगढ़ जिले से बिलोंग करता हूं, फर्स्ट राउंड में मुझे सिर्फ एक दो कॉलेज दिख रहा है और और कॉलेज दिख ही नहीं रहे। क्यों? क्योंकि वो कॉलेज सीटों को कहीं ना कहीं चुपके से पीछे से बेच रहे हैं, वो अपना एफिलिएशन नहीं करवा रहे हैं एकेटीयू से। एकेटीयू के पास अपनी सीटों का विवरण या कुछ तो ऐसा दिक्कत आ रहा है, ये लगातार देखा गया है। पिछले वर्ष इस तरह से बी फार्म की काउंसलिंग हो रही थी, सुल्तानपुर का एक कॉलेज था वो नहीं शो हो रहा था, लगभग एक ही दो कॉलेज वहाँ के शो हो रहे थे बी फार्म कोर्स के लिए। तमाम स्टूडेंट थे सर ये कॉलेज तो है, और लास्ट में थर्ड राउंड में वो कॉलेज आ गया, लेकिन फर्स्ट राउंड में वो कॉलेज नहीं। अब स्टूडेंट बेचारा क्या करता है, वो फर्स्ट राउंड में कोई भी कॉलेज मिला, वो घबराया हुआ है, उसको काउंसलिंग करने का तरीका नहीं पता है। ये तो अब तो मान लीजिए इंटरनेट है, हर चीज़ है, तो थोड़ा सा क्या है कि लगभग 50% जनता अपने चैनल पर आ जाती है, उसे इन्फॉर्मेशन मिल जाती है और वो कहीं ना कहीं उन चीज़ों के साथ बेहतर करने का प्रयास करती है और उसे एडमिशन भी मिल जाता है। बट मान लीजिए चीज़ें नहीं हैं और जो लोग इससे दूर हैं, जिन लोगों के पास माध्यम नहीं है कि वो सोशल मीडिया तक, वो यूट्यूब तक पहुंच पाएँ, तो उनके लिए तो प्रॉब्लम है ना। तो इसीलिए मैं इस चीज़ से अनु-, इसके लिए अनुरोध करना चाहता हूं विश्वविद्यालय प्रशासन से भी और सभी लोगों से कि इसके लिए सभी कॉलेजेस को यहाँ पर वेबसाइट पर जल्दी से जल्दी ऐड किया जाए। ये AKTU की भी कहीं ना कहीं समस्या बनी हुई है कि कॉलेजेस ऐड नहीं है। इस टाइम पर वेबसाइट पर नो योर कॉलेज पर आप जाइए, आप अपने जिले को जब सेलेक्ट करते हैं वहाँ पर पूरे कॉलेज शो ही नहीं होते हैं। ये बहुत बड़ी दिक्कत है। नो योर कॉलेज पर जाने के बाद सभी कॉलेज नहीं शो हो रहे हैं, ये बहुत बड़ी दिक्कत है। और वहाँ मान लीजिए शो भी हो रहे हैं ना, जब चॉइस फिलिंग करो तो वहाँ नहीं शो हो रहे हैं। तो इन सभी चीज़ों को करने में स्टूडेंट्स अभी वक्त लगेगा। यदि चॉइस फिलिंग में डिले होता है तो आप परेशान नहीं होंगे, पहली चीज़ नहीं परेशान होंगे। वीडियो आएगी, मैं लाइव आऊँगा, आपके साथ डिस्कस करूंगा, आपकी सारी प्रॉब्लम पर हमारी नज़र रहेगी। किसी भी कंडीशन में कहीं पर भी आपको मैं अकेला नहीं छोड़ने वाला हूं। जुड़ जाइए चैनल को सब्सक्राइब करके। उसके साथ यदि आप काउंसलिंग करवाना चाहते हैं हमारी टीम से तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पे। यदि आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है काउंसलिंग में तो आप करवा सकते हैं। किसी भी तरह से आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और चॉइस फिलिंग में यदि डिले होता है, काउंसलिंग शेड्यूल अभी नहीं आया है और उस काउंसलिंग जो होगी वो शेड्यूल के अकॉर्डिंग हो गई होगी। ये चीज़ आपको समझना होगा कि काउंसलिंग किसके अकॉर्डिंग होगी, एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग होगी। फर्स्ट राउंड का शेड्यूल डिस्कस होगा, उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट होगी, उसमें सीट कंफर्मेशन फी देने की डेट होगी, उसमें काउंसलिंग से निकलने एडमिटेड सीट विड्रॉल का ऑप्शन होगा। ये सभी ऑप्शन आपको एक निर्धारित तिथि पर मिलेंगे और आपका ये सब कुछ एक शेड्यूल के अकॉर्डिंग होगा। जुड़ जाइए चैनल को सब्सक्राइब करके, क्योंकि जैसे ही आपको कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी नोटिस आता है वो डिस्कस किया जाता है। स्टूडेंट की जो प्रॉब्लम आती है कमेंट में, तो कमेंट आप जरूर करें। जो भी आपके कमेंट आते हैं, ये कमेंट का ही सवाल था जिसको मैंने आपके साथ डिस्कस किया। कमेंट में जो स्टूडेंट पूछते हैं सवाल, उसको मैं वीडियो के माध्यम से आप, आपके साथ क्लियर करता हूं, जिससे हर स्टूडेंट जान सके, जो भी स्टूडेंट चैनल से जुड़े हुए हैं सभी लोग जान सकें। जुड़ जाइए सब्सक्राइब करके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।